पिछले episode में आपने देखा कि कीर्ति की वजह से घर में सामान का बंटवारा हो गया था और कीर्ति कोई काम भी नहीं करती थी। वहीं आरजू धीरे धीरे अपने अच्छे व्यवहार से अपनी सास के मन में जगह बना रही थी और कीर्ति दिन ब दिन दूर होती जा रही थी। राखी के बीमार होने पर कीर्ति अपनी सास को गंदा सूप बनाकर देती है, जिससे राखी का जी घबराने लगता है। अब आगे, राखी गुस्से में बाथरूम से बाहर आती है और देखती है कि कीर्ति हंस रही थी। <laughs> क्या हुआ मम्मी जी? इतना गंदा सूप? ये क्या बदतमीजी है कीर्ति? कुछ तो शर्म कर ले। मेरी तबीयत वैसे भी ठीक नहीं थी और तू? ऐसा भी कुछ नहीं हुआ आपको। और आपने क्या सोचा था? बीमार हो और मैं आपकी अच्छे से सेवा करूँगी। सेवा नहीं करनी थी तो ऐसा सूप देने की क्या ज़रूरत थी? क्योंकि आप इसी के लायक हैं। तुझे शर्म आनी चाहिए। मेरी जगह अगर तेरी माँ को कुछ हुआ होता तो तू उसे ये सूप देती? बिल्कुल नहीं। कहाँ मेरी माँ और कहाँ आप? जितना वो मेरे काम आएँगे उतना आप थोड़ी ना आएँगे। तभी राखी गुस्से में सूप का बोल फेंक देती है। शोर सुनकर आरज़ू भी वहाँ आ जाती है। तभी अचानक घर की डोरबेल बार बार बजने लगती है। अरे, ये बार बार डोरबेल कौन बजा रहा है? अभी इस वक्त दोपहर के तीन बजे कौन आया होगा? हे भगवान! राखी और आरज़ू थोड़ा परेशान हो जाती हैं। बेटा, मैं तो कहती हूँ दरवाज़ा ही मत खोल। न जाने ऐसी भरी दोपहर में कौन आया है। हाँ मम्मी जी, मुझे भी डर लग रहा है। अच्छा है, मैं तो कहती हूँ चोर ही हो कोई। मम्मी जी, मैं दरवाजे के पास जाकर खिड़की से देखती हूँ कौन है। आरज़ू वहाँ से चली जाती है। वहीं अचानक कीर्ति की तबीयत खराब होने लगती है और वो अपनी सास के बेड पर ही बैठ जाती है। अरे, क्या हुआ तुझे? कुछ नहीं, मैं ठीक हूँ। लेकिन असल में कीर्ति ठीक नहीं थी, उसे चक्कर आ रहे थे। मुझे तो तू ठीक नहीं लग रही। आप मेरी फ़िक्र मत कीजिए, मैं खुद को संभाल लूँगी। हम्म। वहीं आरज़ू खिड़की से देखती है कि दरवाजे पर अनमोल था और वो दरवाज़ा खोलती है। उफ, आपने तो डरा ही दिया था। बार बार क्यों बेल बजा रहे थे? इस वक्त कैसे आ गए?
इमरजेंसी थी ना।
क्या हो गया? तभी अनमोल खुशी से आरज़ू को गले से लगा लेता है।
तुमने जो फर्स्ट ग्रेड का पेपर दिया था उसका रिजल्ट आ गया, तुम पास हो गई।
क्या सच में? तभी आरज़ू खुशी के मारे चिल्लाने लगती है और अनमोल भी काफ़ी खुश था। मैं बहुत खुश हूँ। तभी अचानक राखी के चिल्लाने की आवाज़ आती है। आरज़ू, जल्दी आओ! हे भगवान, जल्दी आओ! आरज़ू और अनमोल भाग कर आते हैं और देखते हैं कि कमरे में कीर्ति चक्कर खाकर गिर गई थी।
अरे भाभी को क्या हुआ?
पता नहीं, मुझे इसकी तबीयत ठीक नहीं लग रही थी। ये कमरे में जाने के लिए उठी और अचानक से चक्कर खाकर गिर गई। तभी आरज़ू कीर्ति के मुँह पर थोड़ा पानी छिड़कती है और कीर्ति को होश आ जाता है। भाभी, क्या हुआ? चक्कर कैसे आ गए? पता नहीं।
भाभी डॉक्टर को बुला लेता हूँ।
नहीं नहीं, अब मैं ठीक हूँ, बस मुझे मेरे कमरे तक छोड़ दो। कोई ज़रूरत नहीं है कमरे में जाने की, कुछ देर यहीं लेट जाओ, फिर चली जाना, कहीं गिर विर ना जाओ। कीर्ति अपनी सास के साथ बेड पर ही लेट जाती है। अनमोल बेटा, तू इस वक्त घर कैसे आ गया? हम तो डर ही गए थे कि न जाने कौन बार बार बेल बजा रहा है।
वो तो मम्मी मैं इतना खुश था तो बार बार बेल बजा रहा था ताकि जल्दी से दरवाजा खुल जाए।
पर हुआ क्या ऐसा?
मम्मी कीर्ति की सरकारी टीचर की नौकरी लग गई है।
क्या सच में?
इसने पेपर भी दे दिया, मुझे तो कुछ पता ही नहीं था।
हाँ, शादी से पहले ही दिया था। आपको तो अपनी छोटी बहू पर इतना गुस्सा था कि आपने इसके बारे में कुछ पूछा ही नहीं।
लेकिन अब तो सब ठीक हो गया ना। बहुत बहुत बधाई हो बेटा। वहीं कीर्ति ये बात सुनकर चिढ़ जाती है कि उसकी देवरानी की सरकारी नौकरी लग गई थी। अभी तो एक महीना भी नहीं हुआ इसकी शादी को और नौकरी भी लग गई। मैं तो ऐसे ही रह गई घर में। चलो अच्छी बात है, सरकारी नौकरी भी किस्मत वालों को मिलती है। हाँ मम्मी जी, मेरा हमेशा से सपना था कि मैं सरकारी टीचर बनूं और पूरा भी हो गया। तूने भी खूब मेहनत की होगी बेटा, तभी रंग लाई है तेरी मेहनत। तो अब कब से जाना है तुझे नौकरी पर? अभी तो रिजल्ट आया है मम्मी जी, अभी तीन चार महीने बाद ही ज्वाइनिंग होगी। चलो तेरी भी जिंदगी सेट हो गई, अब तीन चार महीने तू आराम से घर में रह, फिर तो तेरी ड्यूटी लग जाएगी।
हाँ, कर्ण भैया भी बहुत खुश हो गए थे जब उन्हें बताया था।
हाँ हाँ, वो क्यों नहीं खुश होंगे, उन्हें तो सारी खुशी आप लोग ही देते हो, मेरा तो कोई रोल ही नहीं है।
भाभी प्लीज, अब तो बहुत टाइम हो गया है, गुस्सा थूक दीजिए ना, सब कुछ फिर से सही करते हैं ना मिलकर।
कीर्ति कोई जवाब नहीं देती। रात के वक्त दोबारा से कीर्ति की तबीयत खराब होने लगती है। तभी करण भी घर आ जाता है और उसे अस्पताल ले जाया जाता है। थोड़ी देर में वो घर वापस आते हैं। बेटा, क्या हुआ कीर्ति को? क्या बताया डॉक्टर ने?
मम्मी चिंता करने की कोई बात नहीं है, खुशखबरी है, कीर्ति प्रेग्नेंट है।
क्या सच में? अरे वाह, मैं दादी बनने वाली हूँ और मैं चाची।
मैं चाचा, वाह कितना मजा आएगा, घर में छोटा सा बेबी होगा।
उन सब की खुशियां देखकर कीर्ति को हैरानी हो रही थी और उसे अपने किए पर शर्मिंदगी भी हो रही थी, लेकिन उसका घमंड उसको झुकने नहीं दे रहा था। प्रेग्नेंट मैं हूँ, आप सबको इतना खुश होने की क्या जरूरत है? बेटा, अब अपना व्यवहार बदल ले, क्योंकि तेरे हर व्यवहार का असर तेरे बच्चे पर भी होगा।
हाँ कीर्ति, अब ये सब गुस्सा नाराजगी छोड़ दो।
बिल्कुल नहीं। कीर्ति अपने कमरे में चली जाती है और सोच में पड़ जाती है, क्यों मैं क्यों इनको भाव दूं? मैं तो इतने बड़े घर की लड़की हूँ, ये सभी झुकेंगे, मुझे कोई कमी थोड़ी ना है। प्रेगनेंसी के शुरू के तीन चार दिन तो कीर्ति वैसे ही रह रही थी जैसे वो पहले रहा करती थी, लेकिन काम करने की वजह से उसकी हालत खराब हो रही थी। एक दिन अचानक वो फिर से चक्कर खाकर गिर जाती है और उसे अस्पताल ले जाया जाता है। कीर्ति, तुम्हारी प्रेगनेंसी इजी नहीं है, तुम कोई काम नहीं कर सकती। अगर ऐसे काम करती रहोगी तो बच्चे को रिस्क हो सकता है। ठीक है डॉक्टर।
थैंक यू डॉक्टर, अब से ध्यान रखेंगे।
दोनों वापस घर आ जाते हैं। बेटा, क्या बताया डॉक्टर ने? सब ठीक तो है ना? क्यों बार बार कीर्ति की हालत खराब हो रही है?
मम्मी, डॉक्टर ने कीर्ति को कंप्लीट बेड रेस्ट बताया है, ये अब काम नहीं कर सकती।
ये भी कोई कहने की बात है? डॉक्टर ना भी कहती कुछ तो भी मैं अपनी बहू को रेस्ट करवाती, बस तू ही समझा इसे। और क्या तो भैया, लेकिन ये हमारी बात नहीं मानती। हम है ना, सब संभाल लेंगे, बस आप इनको समझा दो। उसके बाद से आरजू और राखी ही घर संभालती थी और कीर्ति को भी, लेकिन वो अभी भी कीर्ति का कोई सामान इस्तेमाल नहीं करते थे।
कीर्ति का कुछ भी खाने का मन होता तो आरजू बनाकर हाथ में देती थी। अभी इन लोगों से अपना काम करवाना मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है। बेवजह एहसान लेना आज मैं खुद ही बनाऊंगी। कीर्ति रसोई में जाकर अपने खाने के लिए बनाने लगती है। तभी आरजू वहां आ जाती है। भाभी, आप क्या कर रही हैं? छोड़िए सब, कहा ना आपको कुछ नहीं करना है। अभी मैं ठीक हूँ, मैं बना लूंगी। आरजू उसके हाथ से सामान ले लेती है। प्लीज भाभी, आपको जो खाना है मुझे बताइए। आप हमसे नाराज हैं? बच्चे से तो नहीं है ना? इसका तो ख्याल रखिए।
कीर्ति, डॉक्टर ने तुमसे बोला था ना कि तुम्हें ज्यादा रेस्ट करना है, फिर ये सब क्या कर रही हो? क्या तुम इस बच्चे से प्यार नहीं करती?
नहीं, ऐसी बात नहीं है, लेकिन मैंने सोचा कि बार बार सबको क्या कहना है, लेकिन हमें कोई तकलीफ नहीं हो रही। खैर, करण समझा बुझाकर कीर्ति को वापस कमरे में भेज देता है और घर के सभी लोग उसकी खूब सेवा करते हैं और ध्यान रखते हैं। एक दिन कीर्ति रसोई में जाती है। अरे भाभी, आप यहाँ क्यों आ गई? मुझे आवाज लगा लेते। बताइए आपको क्या चाहिए? आरजू, मुझे कुछ भी नहीं चाहिए। तभी कीर्ति की आंखों में आंसू आ जाते हैं। अरे क्या हुआ भाभी, ऐसी हालत में आप रो क्यों रही हैं? बच्चे पर गलत असर होगा। तभी राखी भी वहां आ जाती है। क्या बात है? मुझे माफ कर दीजिए मम्मी जी। आरजू, मुझे माफ कर दो, मैं बहुत गलत चल रही थी, प्लीज। अरे बस भाभी, सबको रुला दिया आपने तो। तभी तीनों एक दूसरे के गले लग जाती हैं और बहुत खुश होती हैं। कोई बात नहीं बेटा, शांत हो जा, गुस्से में कई बार गलती हो जाती है। आगे से ऐसा कुछ नहीं करूंगी। आप दोनों मेरी इतनी देखभाल कर रही हैं, शायद मेरी अपनी माँ भी होती तो ना करती। मैंने बहुत बदतमीजी की आपके साथ। सब भूल जाइए आप, बस खुश रहो ताकि बच्चा भी खुश रहे। हम्म, और जो घर में मैंने बंटवारा किया था वो सब दोबारा कभी नहीं होगा, मैं कसम खाकर कहती हूँ। खैर, उनके घर में सब कुछ ठीक हो गया था और कीर्ति को भी अपने किए पर बहुत पछतावा हो रहा था। कुछ ही वक्त में आरजू भी नौकरी करने लगी थी और बाद में कीर्ति के भी एक सुंदर से बेटे ने जन्म लिया था। घर में चारों तरफ खुशियां ही खुशियां थी और अब अमीर और गरीब बहू में कोई फर्क नहीं रहा था, दोनों एक समान थी। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी ये स्टोरी? कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा।